हलो फ्यूवर्स वेलकम तो माई चानल का इस आज की स्टोरी में हम करेंगे ट्रांसलेशन वर्ड टू वर्ड इसकी हिंदी देखेंगे वर्ड मीनिंग देखेंगे और देखेंगे कि कौन सा किस टेंस में बनाई गई है तो चलिए इसमें क्या है स्टोरी का नाम है I want a son जिसम चाहिए बेटे के लिए कि मुझे बेटा चाहिए चो देखते हैं इसमें क्या होता है चलिए स्टार्ट करते हैं once there was a brahman जैसे I want a son I means मैं want means चाहता हूं एक son means बेटा I want a son मैं बेटा चाहता हूं ठीक है यह स्टोरी का नेम once there was a brahman एक बार एक क्या था was means था ठीक है a brahman means एक साधू था ठीक है एक बार एक साधू था he had a beautiful house had लगा है तो means उसके पास कुछ था ठीक है he means बेह है उसके पास क्या था कुछ भी हो ना आपके पास जब कुछ भी हो present में है तो has have लगता है अगर past में है तो had लगता है ठीक है तो यह past की story है तो had लगा he had a beautiful means एक सुन्दर house means घर एक बहुत सुन्दर घर था a loving wife ठीक है एक प्यारी सी उसकी wife थी ठीक है पत्नी थी and a lot of wealth और बहुत सारी lot of means बहुत सारा पैसा था ठीक है wealth means पैसा ठीक है still लेकिन फिर भी still means फिर भी he was very sad वह बहुत उदास था was means था past में है was बहुत लगता है ठीक है बहुत उदास था the reason behind it जो कारण था इसके पीछे behind means पीछे reason means कारण it means मतलब इसके पीछे क्या कारण था it was that he had no child वो क्या था it was वह था कि उसके पास he had नहीं था है he had no child कोई बच्चा नहीं था ठीक है वो बहुत पैसे वाला था लेकिन बहुत उदास रहता था क्योंकि उसका कोई बच्चा नहीं था in spite of conducting many prayers of appease God मतलब conducting बहुत सारी ठीक है in spite of के बावजूद के बावजूद किसके बावजूद मतलब conducting many prayers बहुत पूजा पार्ट करने के बावजूद भी conducting means संचालन करना किसी भी चीज का many prayers बहुत सारी उसने prayer करने के बाद भी पार्ट पूजा prayers किसलिए to appease God भगवान को मनाने के लिए appease means मनाना खुश करना, शांत करना to appease God भगवान को मनाने के लिए उसने बहुत सारी क्या करी prayers को conduct किया ठीक है लेकिन finally ठीक है अंत में one day he left his house एक दिन he left means उसने छोड़ दिया leave means छोड़ना, left means छोड़ दिया left his house अपना घर छोड़ दिया for himalias, ठीक है, himalias पे जाने के लिए ठीक है, वहाँ जाने के लिए उसने पना घर छोड़ दिया where, जहां पर he meditated, meditated means ध्यान लगाना ठीक है, meditated उसने ध्यान किया for years, मतलब सालों तक उसने वहाँ पे क्या किया, ध्यान किया सालों के लिए one day God happy with his meditation एक दिन भगवान जो थे वो खुश हो गए with his meditation उसके ध्यान से, ठीक है उसके ध्यान से खुश हो गए God appeased before him ठीक है, भगवान ने खुश हो कर उसको उसके सामने आए appeased मतलब शान्त हो गए और उसके सामने आए, ठीक है, मनाने उसको and said what do you what do you, interrogative, what do you want तुम क्या चाहते हो my child, मेरे बच्चे तुम क्या चाहते हो oh God all I want is a son कि, हे भगवान all I want means मैं ये चाहता हूँ मैं बस यही चाहता हूँ is a son, एक बेटा चाहता हूँ the brahman said सादू ने उत्तर दिया कि मैं एक, देखे भगवान आये उसके सामने जब उसने meditation किया तो भगवान ने पूछा कि तुम्हें क्या चाहिए तो कहता है कि all I want I want a son but God said प्रंतू भगवान ने बोला I can't, cannot I cannot grant your wish कि मैं तेरी जो इच्छा है वो पूरी नहीं कर सकता grant means मतलब नहीं मांग सकता cannot है सका सके सकना तेक है नहीं सकता ask for anything else मतलब ask for means मांगना anything means कुछ और else तेक है anything else, कुछ और मांगो ask for anything else no, I only want a son नहीं मिरको सिरफ, मुझे सिरफ मैं चाहता हूँ सिरफ एक बेटा I only want a son said the brahman brahman ने बोला God said God ने बोला I grant you a son कि मैं तुम्हारे लिए मतलब मैं तुम्हें बेटा देता हूँ ठीक है but remember ये याद रखना stubbornness always brings pain जो जिद्धी पना होता है stubbornness means जो जिद करता है जादा जिद पना जो है always हमेशा brings means लाता है क्या लाता है pain लाता है जिद्ध हमेशा दुख लाता है soon the brahman had a son जल्दी ही brahman को जो सादू था उसको बेटा मिल गया था ठीक है had a son उसका बेटा था but the boy grew disobedient and dishonest but वो जो लड़का था बड़ा हुआ मतलब grew disobedient means हटी ठीक है जो हट करने वाला कहना नहीं मानता disobedient and dishonest means बेइमान ठीक है बेइमान हुआ वो लड़का the mischievous boy earned जो mischievous means शरार्ती जो शरार्ती लड़का था earned means कमाया bad name उसने बुरा नाम कमाया for the brahman brahman के लिए बुरा नाम कमाया उसने now the brahman realized अब जो साधू था उसको ये महसूस हुआ realized हुआ that the god's words had come true ठीक है जो भगवान की जो शब्द थे god's words मतलब भगवान के शब्द जो उसकी वार्नी थी had come true वो सच हो गई थी ठीक है बगवान ने कहा था ना नहीं grant कर सकता बेटा कि तू कुछ और मांग लेकिन उसने कहा नहीं मुझे बेटा ही चाहिए लेकिन उसको मिला बेटा वो क्या निकला disobedient means hathi or dishonest बेइमान निकला और बहुत शुरार्ती लड़का निकला जिसने की साधो के नाम को खराब कर दिया ठीक है तो ये थी स्टोरी अगर हम जिद करते हैं तो हम हमें pain का सामना करना पड़ता है मुराई का सामना करना पड़ता है तो हमें भगवान की ही रजा में खुश रहना चाहिए ठीक है आई होप ये स्टोरी आपको अच्छे लगी होगी तो प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा स्टे बलेस्ट और वेस